नमस्कार, मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष और आप देख रहे हैं citypostlive.com। Bihar विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है। आज बिहार विधानसभा में वित्त मंत्री ने बजट भी पेश कर दिया है। आज विपक्ष ने जमकर विधानसभा में हंगामा किया। आज दूसरा दिन था, कल तीसरा दिन है। तीसरा दिन और हंगामेदार होने की उम्मीद है, क्योंकि आज राबड़ी देवी के 10 सर्कुलर रोड से खबर आ रही है कि वहां पर RJD की विधायक दल की बैठक चल रही है। तेजस्वी यादव को तेज बुखार है, उनकी तबीयत नासाज है, इसलिए कल विधानसभा नहीं जा पाए थे, आज भी नहीं जा सके थे और आज वो बैठक भी नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन राबड़ी देवी ने कमान संभाल लिया है। राबड़ी देवी खुद विधायकों की बैठक कर रही हैं और राबड़ी देवी ने कहा है कि किस तरह से सरकार को हर मुद्दे पर घेरना है, कानून व्यवस्था के मुद्दे पर घेरना है, विकास के मुद्दे पर घेरना है और मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड के मुद्दे पर घेरना है। तो सरकार को कैसे कैसे किन मुद्दों पर घेरना है, इसकी रणनीति राबड़ी देवी अपने पार्टी के विधायकों के साथ बैठकर बना रही हैं। ये बैठक शाम 5 बजे शुरू हुई है, जो 7 बजे तक बैठक चलती रही। बैठक में तमाम पार्टी के विधायक मौजूद थे और यही रणनीति बनी है कि इस बार सदन को चलने नहीं देना है, सदन में ज़बरदस्त हंगामा होगा। यानी विपक्ष इस बजट सत्र को हंगामेदार बनाने की तैयारी में जुट गया है। आज भी विधानसभा में जब बजट पेश कर रहे थे सुशील मोदी, तो विपक्ष ने काफ़ी हंगामा किया और विपक्ष ने कहा कि ये जुमला है, जो भी दावे किए जा रहे हैं सरकार से विकास के और सामाजिक परिवर्तन के, वो बिल्कुल जुमले हैं, चुनावी जुमले हैं और इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा चुनाव में। तो विपक्ष का तेवर जो है काफ़ी तल्ख है और वो हमलावर है। कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर भी विपक्ष हमलावर है और राबड़ी देवी ने आज ही विधानसभा में कहा कि सुशासन का माला सरकार जप रही है, लेकिन हर जगह आपराधिक वारदातें हो रही हैं, लूट हो रही है, हत्या हो रही है, तो ये कैसा सुशासन है। तो राबड़ी देवी कानून व्यवस्था को लेकर सुशासन पर सवाल उठा रही हैं और शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था, कृषि, सिंचाई, सबको लेकर विपक्ष सरकार को घेरने की तैयारी में जुटा हुआ है। तो आज की बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि बैठक के बाद बैठक में जो रणनीति तय होगी उसी रणनीति के तहत पार्टी के विधायक सदन में हंगामा करेंगे। तो पार्टी के नेता इंतजार कर रहे हैं कि तेजस्वी जल्द स्वस्थ हो जाएं ताकि और भी इस सदन के सत्र को धारदार बनाया जा सके। वैसे भी आप जानते हैं कि तेजस्वी यादव विपक्ष पर बड़ा ही सत्ता पक्ष पर बहुत करारा हमला करते रहे हैं और अब वो जो बीमार हैं तो उनकी माता राबड़ी देवी ने पार्टी की कमान संभाल ली है। आज वो खुद बैठक कर रही हैं। बैठक में उन्होंने कहा कि इस बार सदन में पुरजोर तरीके से तमाम समस्याओं से जुड़ी हुई बातों को लेकर सरकार की घेराबंदी करनी है।
देखिए, तेजस्वी आदरणीय नेता विरोधी दल काफी बीमार है, काफी फीवर है, इस वजह से वो नहीं सदन गए हैं और आज बैठक में भी नहीं थे। और सब लोग अपनी व्यस्तता थी, सब लोगों ने कहा काम करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को कैसे लतार लगाई है और इन पर कोई भरोसा नहीं है और रोज ये महिलाओं की बात करते हैं और महिलाओं का चीरहरण हो रहा है और नीतीश कुमार जी हाथ पर हाथ धर के बैठे हुए हैं। और जो किसानों की समस्याएं हैं, किसानों के बारे में बड़ी बड़ी बातें ये एनडीए सरकार करती है, लेकिन किसान रोज आत्महत्या कर रहे हैं। उस सवाल को भी हम लोग रेज करने का काम करेंगे। राज्यपाल के अभिभाषण पर कल सरकार का जवाब है और हमारा दल, विधायक दल ने तय किया कि हमारे तरफ से कल सरकार और जो अभिभाषण हुआ है उसकी कमियों को हम रखने का काम करेंगे। क्योंकि सरकार के द्वारा लिखा हुआ अभिभाषण ही राज्यपाल की मजबूरी होती है और वो पढ़ते हैं। हम सच्चाई को सदन में रखने का काम करेंगे। और जो सर्वोच्च न्यायालय का ये होम सेंटर वाले पर जो मामला आया है, सरकार को जो फटकार लगी है, उस मामले को हम लोग कार्य स्थगन देने का काम करेंगे।
देखिए विधानसभा का सत्र कितना हंगामेदार होता है, विपक्ष सदन को चलने देता है या नहीं देता है, सब खबर पर हमारी नज़र बनी रहेगी। आपको ये वीडियो अच्छा लगे दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।